Hello everyone, how are you? Hope you will be fine. So दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल RAJARSHEE CLASSES में। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ 8th स्टैंडर्ड हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 4, the freedom struggle of 1857। इसका फर्स्ट पार्ट जो है मैंने दे दिया है और ये जो है इसका सेकंड लेक्चर है। ओके, तो अगर ये वीडियो भी आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। बेल बटन पर भी क्लिक करना मत भूलना, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएँगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम। तो फर्स्ट पार्ट में जो है हमने क्या-क्या देखा था, पहले हम उसको रिवाइज करते हैं। सो 1857 के पहले जो है, हम्म, आ, ब्रिटिश का जो है, आ, मतलब पूरे इंडिया में जो है लोगों पे अत्याचार करना शुरू था। कंपनी के रूल इतने सख्त थे, हम्म, कि, आ, लोगों को उसकी जो है तकलीफ हो, हो रही थी। ओके, तो, आ, इसका रिजल्ट क्या हुआ कि स-, सभी तरफ से जो है ब्रिटिश को विरोध होना, होने लगा। सो 1763 टू 1857 तक में जो है एक फ़कीर विद्रोह हुआ। हम्म, सभी तरफ जो है, हम्म, आ, इंडियन, आ, आ, ट्राइब्स जो है, हाँ, वो भी जो है इससे अफेक्ट हो रहे थे, क्योंकि ट्राइब्स का जो है, अ, फॉरेस्ट पे पूरा, अ, उनका जीवन, अ, निर्भर, अ, था और उनको जो है, हाँ, अ, ब्रिटिश ने जो है एक लॉ, अ, बनाकर जो है रिस्ट्रिक्शन, अ, कर दिया उस पे। हम्म, तो, अ, इस, इससे जो है, अ, उनको भी जो है, अ, ब्रिटिश का जो है सामना करना पड़ रहा था, तो उन्होंने भी जो है, अ, उनके खिलाफ विद्रोह करने, करना शुरू कर दिया। हम्म, नेक्स्ट जो है इंडियन सिपाही जो है, हम्म, इनको जो है, आ, कम सैलरी और अलाउंस दिए जाते थे, आ, जैसे कि ब्रिटिश, आ, को दिए जाते थे उतना जो, जो है उनको नहीं दिया जाता था। आ, तो, आ, इससे भी जो है, हम्म, आ, ब्रिटिश के खिलाफ, आ, इंडियन सिपाही भी जो है, आ, खड़े हो गए थे। तो इस तरह से सभी तरफ जो है ब्रिटिश के रूल से जो है लोग परेशान, आ, हो गए थे। हम्म, तो, आ, उसके बाद में जो है ब्रिटिश का जो भी, ए, व्यवहार होता था, हाँ, तो उसका जो असर है वो, अ, विलेजेस पे जो है नहीं हो रहा था। लेकिन, हम्म, जब ब्रिटिशर्स आए तब जो है, अ, उन्होंने इंटरफेयर करना शुरू कर दिया विलेज में भी। हम्म, तो, अ, एक नई जो एक रेवेन्यू सिस्टम जो है उन्होंने शुरू कर दी, और जिससे कि, अ, अ, मनमाना टैक्स जो है वसूला जाने लगा। हम्म, और जो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ है या फिर हैंडीक्राफ्ट जो पीपल हैं, हाँ, उनके जो, अ, बिजनेस है, हम्म, वो पूरे, अ, जो है नेस्त नाबूद हो गए। हम्म, और ब्रिटिशर्स ने क्या किया कि अपने जो है, अ, चीज़ें जो है बेच, बहुत कम दामों में बेचना शुरू कर दिया। हम्म, और, अ, हमारे इंडियन हैंडीक्राफ्ट और टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है बंद प-, पड़ गई। हम्म, तो इससे जो है उनमें भी जो है गुस्सा, अ, जो था, हम्म, नेक्स्ट इंडियन पीपल्स को लगता था कि वो हमारे कल्चरल और ट्रेडिशन कस्टम पे भी जो है इंटरफेयर कर रहे हैं। तो इसका भी जो है उनके ऊपर जो है गुस्सा था। नेक्स्ट जो है उन्होंने एक लॉन्ग रेंज की एक जो कारतूस बोलते हैं रिफिल यानी कारतूस जो है एक इंडियन सिपाही को दी के हाथ में थमाई। और उस कारतूस को जो है दांतों से जो है उसको तोड़ना पड़ता था। और वो जो भी कारतूस है उसमें जो है काऊ और पीक का फैट जो है मिलाकर वो कारतूस बनाया जाता था। तो ये जो है हिंदू और मुस्लिम सिपाही के लिए एक सेंटिमेंटल इशू हो गया और इससे जो है वो हर्ट होने लगे। तो इसका परिणाम क्या हुआ कि सब लोगों ने विरोध करना शुरू कर दिया और जो विरोध करता था उनको जो है सीवियर पनिशमेंट दी जाती थी। तो इसी का असर जो है मंगल पांडे ने बरैकपुर में जो है एक इंग्लिश ऑफिसर पे जो है गोली दाग दी और उसे जो है मार दिया। ओके तो जैसे ही उनको पता चला कि मंगल पांडे है तो मंगल पांडे को अरेस्ट किया गया और उसको जो है फांसी की सज़ा दी गई। और ये जो बात है पूरे इंडिया में जो है आग की तरह फैल गई और सभी सिपाही जो है वो FREEDOM STRUGGLE के लिए जो है दिल्ली पे जो है उन्होंने धावा बोल दिया। तो जहाँ जहाँ से वो लोग जा रहे थे दिल्ली की तरफ, तो वहाँ वहाँ के जो है बीच बीच में के लोग जो है उनसे जुड़ते गए और कॉमन पीपल तक जो है उनसे जो है जुड़ते गए और वो फिर दिल्ली में गए और बहादुर शाह जफर जो है उनको उन्होंने अपना एम्पेरर घोषित कर दिया इंडियन लोगों ने। तो अपना राजा यानी बनाया उन्होंने। तो इसके बाद जो है आज हम आगे का देखेंगे। तो scope of the struggle, the self confidence of the sepoy increase with the capture of a Delhi. जैसे ही सब सिपाहियों ने जो है दिल्ली को कैप्चर किया तो उनका जो है कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गया। So it also gave inspiration to other soldiers और इससे जो है बाकी सोल्जर्स को भी जो है इससे इंस्पिरेशन मिला। So revolt soon spread in North India. तो ये जो रिवॉल्ट है क्रांति नॉर्थ इंडिया इंडिया में भी जो है स्प्रेड होने लगी। So Indian soldiers revolted in cantonment from Bihar to Rajputana. Rajputana. तो ये जो इंडियन सोल्जर्स हैं इन्होंने जो है रिवॉल्ट शुरू कर दिया था बिहार टू रा, राजपूताना एरिया में जितने भी कंटेनमेंट जोन थे, मतलब कि मिलिट्री कैंप जो थे वहाँ पे जो है इन्होंने रिवॉल्ट शुरू कर दिया, क्रांति शुरू कर दी। So revolt spread in Lucknow, Allahabad, Kanpur, Banaras, Bareilly and Jhansi. और ये जो रिवॉल्ट है वो फिर बाद में धीरे धीरे सभी तरफ फैलने लगा। हाँ, जैसे कि लखनऊ है, इलाहाबाद है, कानपुर है, बनारस है, बरेली है और झांसी, तो इन सब प्लेसेस पे जो है ये रिवॉल्ट शुरू स्प्रेड होने लगा। So later it spread to South India और उसके बाद में जो है साउथ इंडिया में भी जो है ये रिवॉल्ट जो है स्प्रेड हुआ। मतलब कि पहले नॉर्थ इंडिया में हुआ, फिर बाद में जो है साउथ इंडिया में भी जो है इसका असर दिखने लगा।
ठीक है। So in the revolt Chhatrapati Pratap Singh of Satara and his officer Rangu Bapuji Chima Saheb of Kolhapur, Baba Saheb Bhave of Nargund and Bhagoji Naik of Ahmednagar were in the forefront. और ये जो रिवॉल्ट शुरू था इसमें जो है बहुत सारे लोग जो है सामने आए थे, मतलब बढ़ चढ़ के उन्होंने हिस्सा लिया था, जैसे कि छत्रपति प्रताप सिंह है सातारा के, और एंड हिज ऑफिसर्स, उनके ऑफिसर्स थे रंगो ओ बापूजी, चिमा साहेब of Kolhapur, Baba Saheb Bhave of Nargund and, and Bhagoji Naik of Ahmednagar, ये सभी जो है इन लड़ाई में जो है सामने आए थे। So royal queen of a Peth Surgana from Nashik district also participate in the struggle. और ये जो नासिक की सरगना जो थी, ये जो है रॉयल क्वीन थी, मतलब राजघराने से थी वो, रानी थी, तो वो भी जो है इस स्ट्रगल में जो है उन्होंने पार्टिसिपेट किया। In 1857 under the leadership of Kajar Singh the Bhil revolted. और भील जो एक समाज था वो भी जो है 1857 के जो लड़ाई में कजार सिंह के लीडरशिप में जो है वो क्रांति के लिए सामने आए। So whereas Shankar Shah led to revolt in Satpura region. और सातपुड़ा रीजन से जो है शंकर शाह, हाँ, वो भी जो है इन्होंने लीड किया था इस क्रांति में। Okay, 400 Bhil women participated in the revolt at Khandesh. और खानदेश में जो है 400 भील वुमेन्स थी, मतलब वुमेन्स भी जो है कम नहीं थी, वो भी जो है उन्होंने भी जो है इस क्रांति में जो है पार्टिसिपेट किया। Okay, so leadership of of the struggle. During the eighteen century after the weakening of Mughal empire, जैसे ही एटीन सेंचुरी में मुगल एम्पायर जैसे ही वीक हुआ, so invaders like Nadir Shah Abdali attack India. तो ये जो इन्वेडर्स है, मतलब फॉरेन से जो भी व्यक्ति हमारे इंडिया में आता है, तो जैसे कि नादिर शाह और अब्दाली जो है इन्होंने अटैक कर दिया इंडिया पे बाहर से आके। So the Marathas understood that Mughal empire can not react to uh, this foreign invader and took up um, the responsibility of uh, safeguarding India. Hmm. तो uh, मराठा को जो है उन्होंने समझ लिया कि ये जो मुगल एम्पायर है हम्म, तो वो तो कुछ रिएक्ट करने वाला नहीं है, ये जो फॉरेन इन्वेडर्स जो आए हैं, मतलब नादिर शाह और अब्दाली जो आए हैं, तो इनको जो है ये विरोध करने वाले नहीं हैं। तो उन्होंने खुद जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ही ली और जो है इंडिया को सेफगार्ड करना शुरू कर दिया। So Marathas fought against Abdali at Panipat. और उन्होंने जो है मराठाज ने पानीपत में जो है उनसे जो है एक लड़ाई की। Okay, so In the Uh, in the freedom struggle of 1857, uh, the descendant of Mughals, uh, Bahadur Shah, was incapable of fighting against the British. Hmm, और ये जो freedom struggle था 1857 का, uh, तो descendant of Mughal Bahadur Shah, मतलब ये जो मुगल है बहादुर शाह है, ये इनकेपेबल थे, मतलब ये जो है ब्रिटिश से फाइट नहीं करने वाले थे। ये जो है मराठास को पता चल गया था और ये जो है ब्रिटिश से जो है हाथ मिलाना शुरू कर दिया था इन्होंने। So understanding the condition, hmm, Nana Sahib Peshwa, Rani Lakshmibai of Jhansi and Tatya Tope took up the charge of the freedom struggle of 1857. Hmm, तो ये जो है हम्म, किसको पता चल गया था ये कंडीशन? नाना साहेब पेशवा, रानी लक्ष्मीबाई ऑफ झांसी और तात्या टोपे, हाँ, इनको जो है ये पता चल गया था कि ये मुगल बहादुर शाह जो है ये कुछ ब्रिटिश से लड़ने वाले नहीं है, ये कैपेबल नहीं है लड़ने में। तो इन्होंने जो है वह वो जो चार्ज है 1857 के स्ट्रगल का अपने पर ले लिया। So its effect could be seen on the Hindu Muslim unity in this struggle. और इसका इफेक्ट क्या हुआ कि हिंदू और मुस्लिम की जो है एक यूनिटी जो है इस स्ट्रगल में दिखने लगी। सो मौलवी अहमद अल्लाह, कुंवर सिंह, मुगल कमांडर भक्त खान, बेगम हजरत महल lead the revolt in various region. और ये जो है सभी जैसे कि मैंने अभी नाम लिए हैं, मौलवी अहमद अल्लाह, वो किसी अलग रीजन में जो है इस इस स्ट्रगल में जो है सामने आए। कुंवर सिंह वो अपनी तरफ से एक रीजन में जो है ब्रिटिश के खिलाफ लड़ रहे थे। मुगल कमांडर बख्ती खान जो है वो अपने एक लीडरशिप में जो है कहीं और जो है ब्रिटिश से लड़ रहे थे। सो बेगम हजरत महल वो भी जो है अपने लीडरशिप में जो है इस रिवॉल्ट में जो है सामने आए थे। Okay, the nature of a revolt in Delhi, Kanpur, Lucknow, Jhansi, West Bihar was more fierce. और ये जो रिवॉल्ट है वो बहुत ज़्यादा मतलब फायर्सली जो है कहाँ पर चला? दिल्ली, कानपुर, लखनऊ और झांसी में, और वेस्ट बिहार में भी। Okay, so crushing of the struggle. अब ये जो स्ट्रगल था इसको कुचल दिया गया, क्रशिंग करना यानी कुचल देना। Okay, so the Indians wholeheartedly fought against the British, including soldiers, zamindars, kings, commander and common people. Okay, तो ये जो स्ट्रगल था वो अपने जीजान से जो है फाइट कर रहे थे ब्रिटिश के खिलाफ। तो उनमें जो है कौन कौन थे? सोल्जर्स थे, जमींदार थे, किंग थे, कमांडर थे एंड कॉमन पीपल भी जो है इस लड़ाई में शामिल हुए थे और जीजान से लड़ रहे थे। So the Indian sepoy started the freedom struggle before the fix time. और ये जो इंडियन सिपाही जो थे, ये जो है freedom struggle जो फिक्स टाइम होता है उसके पहले ही जो है वो लड़ते थे। Okay, so initially they succeeded but military strength जो शुरुआत शुरुआत में जो है ये जो है सक्सेस भी हुए, लेकिन जो है but military strength and Administration of a British rule was vast लेकिन जो ब्रिटिश का एडमिनिस्ट्रेशन रूल्स जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ा था हुँ? तो उसका सामना जो है इंडियन पीपल नहीं कर पा रहे थे हुँ? ये जो पिक्चर्स दिख रहे हैं आपको टाटा टोपे रानी लक्ष्मीबाई और बेगम हज़रत महल कुंवर सिंह ये जो अभी हमने पढ़ा तो उनके पिक्चर्स है ये आपको आपने देख लिए अभी, ठीक है? तो आगे बढ़ते हैं हम तो जो ब्रिटिश का एडमिनिस्ट्रेशन जो था रूल वो बहुत ही ज़्यादा वास्ट था तो British crush down the struggle by all means British जो है हमारा जो भी स्ट्रगल है उसको कभी भी जो है कुचल सकता था क्योंकि उनके पास में सभी बातें जो है बहुत ज़्यादा थी। So British made quick recovery and within next six month regain the lost territories और जो ब्रिटिश की टेरिटरीज जो लॉस हो गई थी मतलब ये स्ट्रगल में जो है वो जो भी टेरिटरीज उन्होंने लॉस्ट की थी तो विद इन सिक्स मंथ उन्होंने जो है उसको रिगेन कर दी मतलब फिर से जो है पाली। Okay so Rani Lakshmibai Kunwar Singh Ahmadullah led their life और इस जो स्ट्रगल में जो है रानी लक्ष्मीबाई की भी जान गई, कुंवर सिंह की भी जान गई और अहमदुल्लाह जो है उनकी भी जो है जान चली गई। Bahadur Shah was imprisoned at Rangoon और बहादुर शाह को जो है इस लड़ाई में जो है रंगून में जो है बंद कर दिया गया मतलब जेल में बंद कर दिया गया। So Nana Saheb and Begum Hazrat Mahal took shelter in Nepal और ये जो नाना साहेब और बेगम हज़रत जो थे इन्होंने जो है कहाँ पे मतलब शेल्टर लिया नेपाल में हाँ नेपाल में जाके वो जो है आ, आ, मतलब छिप गए। So Tatya Tope fought for next ten month और तात्या टोपे जो है इन्होंने नेक्स्ट टेन मंथ तक जो है ब्रिटिश से जो है लड़ते रहे the British but due to betrayal he was caught and hang to death लेकिन जो है ब्रिटिश के हाथ में वो आ गए और उनको जो है फिर हैंग टू डेथ मतलब फांसी दे दी गई। ठीक है तो in this way by the end of 1858 the British ruthlessly crush down the struggle और इस तरह से जो है जब 1858 आया तो ब्रिटिश ने जो है पूरा जो स्ट्रगल है हमारा हाँ, वो रूडलेसली जो है क्रश कर दिया मतलब जो है कुचल दिया ख़त्म कर दिया okay even though the struggle began with the discontent among Indian soldiers but later the peasant artisan common people tribes came together to fight against the British इतना सब कुछ होने के बावजूद बावजूद भी जो है हाँ, हमारा स्ट्रगल कम नहीं हुआ था। आ, मतलब उनके मन में जो भी दहशत थी या फिर जो गुस्सा था वो जो है कम नहीं हुआ और इसका असर क्या हुआ कि ये जो पीजेंट है आर्टिजन्स है कॉमन पीपल है ट्राइब्स है ये जो है एक हो गए और ब्रिटिश के खिलाफ जो है उन्होंने फिर से फाइट शुरू रखी। In this rebellion Hindus Muslim stood up with a great force और इस लड़ाई में जो है हिंदू मुस्लिम जो है वो एक साथ खड़े हुए stood up in a great force okay so their common aim was उनका कॉमन एम क्या था सबका? आ, कि overthrowing the British from India मतलब कि ब्रिटिश को जो है देश से भगाना यही जो उनका कॉमन एम था। So there was an inspiration of a gaining independence behind this struggle and therefore this freedom struggle gained a national form और ये जो जो स्ट्रगल हुआ ये जो है एक इंस्पिरेशन स्ट्रगल हुआ इंडिपेंडेंस का। मतलब जो है लोगों को जो है एक इंडिपेंडेंस जो है कंट्री चाहिए थी और इस लड़ाई से जो है वो सबके मन में जो है भावना पनप गई ओके? और इसीलिए इसको जो है एक नेशनल फॉर्म जो है आया हुआ था, ठीक है? So causes of failure failure struggle तो ये जो स्ट्रगल है वो फेल होने के क्या क्या कारण थे? ये जो है हम आगे देखने वाले हैं। So the struggle of 1857 became successful unsuccessful due to the following reason तो 1857 का जो स्ट्रगल है वो अनसक्सेसफुल होने के जो है कुछ कारण जो है नीचे दिए हुए हैं। The struggle was not comprehensive ये जो स्ट्रगल था वो जो है कंप्लीट नहीं था। The struggle did not take place simultaneously all over India मतलब ये जो स्ट्रगल है वो कुछ ही भाग में जो है चल रहा था। हाँ पूरे जो है पूरे इंडिया में जो है वो नहीं चल रहा था। हाँ its intensity was more severe in North India मतलब इसकी इंटेंसिटी जो है सबसे ज़्यादा नॉर्थ इंडिया में थी। बट जो है राजपूताना, पंजाब और some part of Bengal and North West India remain aloof मतलब ये सब जो है अलग थे इससे ओके मतलब सभी तरफ़ अगर ये एक साथ अगर चलता था स्ट्रगल तो जो है इंडियन जीत जाते थे, लेकिन जो है ये कुछ पार्ट में चल रहा था और कुछ पार्ट में जो है, कुछ पार्ट के लोग जो है बिल्कुल अलग थे okay so lack of the central leadership there was no commonly accepted leader to the fight against the British हमारा कोई एक कॉमन लीडर नहीं था हाँ, जिसके अंडर में जो है हम सब एक होके जो है ब्रिटिश के खिलाफ लड़ते। So due to this there was no uniformity in the struggle against British और इसीलिए जो है हमारी जो यूनिफॉर्मिटी जो है वो नहीं थी क्योंकि हमको ऊपर से ऑर्डर देने वाला नहीं था कोई भी हाँ, तो सब लोग जो है अपने अपने हिसाब से जो है वो स्ट्रगल में जो है पार्टिसिपेट कर रहा था और जो स्ट्रगल कर रहे थे। तो ये जो यूनिफॉर्मिटी नहीं होने की वजह से भी जो है हम जो है ये स्ट्रगल हार चुके थे। So most of the feudatory princes remain aloof और ये जो uh, कुछ फेडेटरी प्रिंसेस जो है आ, मतलब कि जमींदार लोग जो होते हैं ना वो so just as the common people suffered due to British rule similarly the princes also were suffering तो ये जो जमींदार और ये जो राजे जो थे छोटे छोटे ये सभी जो है जैसे कि कॉमन पीपल को उसका इफेक्ट हो रहा था सफ़र हो रहे थे तो वो भी जो है वो भी सफ़र हो रहे थे। But except few other remaining faithful to the British लेकिन उसमें से जो कुछ ये जो जमींदार लोग थे वो अभी भी जो है ब्रिटिश के साथ में मिले हुए थे हाँ, उन्हीं का जो है वो ऑर्डर फॉलो कर रहे थे okay so lack of a military tactics Indian soldiers were brave but did not use tactic तो इंडियन सोल्जर के पास में जो है बहुत ज़्यादा हिम्मत थी वो ब्रेव थे पर उनके पास में जो है टैक्टिक नहीं थी क्योंकि किस तरह से लड़ना चाहिए एक प्लानिंग होनी चाहिए वो प्लानिंग नहीं थी। They captured Delhi but could not could not remain it retain it उन्होंने जो है कैप दिल्ली को कैप्चर तो किया लेकिन जो है उसको रिटेन नहीं कर पाए मतलब but could not retain okay so similarly the Indian rebels had limited armed supply और इंडियन रिबेल्स जो भी थे उनके पास में आर्म सप्लाई भी बहुत कम था मतलब आर्म आर्मी के जो सिपाही है या फिर जो साधन लगते हैं वो भी जो है सब कम थे। सो ब्रिटिश इकोनॉमिकली स्ट्रेंथ थे और ब्रिटिश जो है वो पैसे से भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ थे और डिसिप्लिनरी आर्मी थी उनकी आर्मी जो भी थी मतलब जो भी सिपाही जो काम कर रहे थे वहाँ पे वो डिसिप्लिन थे। Then enough stock of a latest arm उनके पास में लेटेस्ट जो भी आ, मतलब बंदूकें ये वो जो है वो भी जो उनके पास में बहुत ज़्यादा था। एंड एक्सपीरियंस आर्मी जनरल्स और जो है आर्मी के जो जनरल्स होते हैं वो भी जो है एक्सपीरियंस थे आ, तो since transport and communication was in the hands of a British और ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन के साधन भी जो है उन्हीं के हाथ में थे। सो, इनका जो मूवमेंट है वो बहुत जल्द स्पीड से होता था आ, कहीं पे भी कुछ भी प्रॉब्लम हुआ तो वो जो है फर्स्ट फास्ट जो है उसको रिकवर कर सकते थे। So due to this the Indian sepoy could not succeed और यही एक बहुत बड़ा कारण है कि हम लोग जो है इंडियन सिपाही जो है सक्सेस नहीं हुए। Wars are fought not only based on a bravery but also through military strategy तो वार जो है सिर्फ आ, मतलब सिपाही ब्रेव होने से नहीं चलता है उसमें तो जो है मिलिट्री स्ट्रैटेजी भी जो है वो भी फुलफिल होना बहुत ज़रूरी होता है लड़ाई में okay So next international situation was favourable to the British और जो भी इंटरनेशनल सिचुएशन थी वो भी जो है ब्रिटिश के लिए जो है फेवरेबल थी। The Crimean War with Russia was just over. Crimean War जो है वो भी जो है uh, कुछ ही uh, दिनों पहले हो चुका था और उसमें जो है the British won the war और ब्रिटिश जो है ये लड़ाई भी जीत चुका था। So they had trade relation with different countries in the world. उनके जो है व्यापारिक रिलेशंस भी थे जो बहुत सारे वर्ल्ड के कंट्रीज से। So the naval strength of a British was vast. उनका जो नेवल स्ट्रेंथ है, सी से चलने वाला जो भी उनके काम थे वो भी जो है बहुत बड़ा था। So whereas the Indian rebels were isolated. और एक तरफ अगर इंडियन रिबेल्स को देखा जाए तो वो जो है उनके पास में ये सभी चीज़ें जो है वो कम कम थी। Okay, so consequences of the freedom struggle end of a rule of a East India Company. और इसका एक स्ट्रगल का क्या असर हुआ ये फ्रीडम स्ट्रगल का कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो है के रूल जो है वो स्टॉप हो गए। Due to the company rules there was a growing dissatisfaction among the Indians and the British rule had to face the struggle of 1857। तो ये जो कंपनी के रूल्स थे तो इससे जो है इंडियन जो है वो नाखुश थे, डिससेटिस्फैक्शन सेटिस्फाइड थे। सो और इसका असर जो है ब्रिटिश को जो है 1857 के स्ट्रगल में जो है देखना पड़ा था। So it force to British Parliament to end the rule of the company. और इसलिए जो है ब्रिटिश पार्लियामेंट को फोर्स किया गया कि ये जो रूल है उसे कंपनी के वो बंद किए जाए। So and instead take over the responsibility of ruling over the people of Indian through the Government of India Act 1858। और जो ब्रिटिश पे जो है फोर्स होने लगा इंडियन पीपल्स का कि ब्रिटिश पार्लियामेंट पे कि ये जो रूल है कंपनी का वो जो है एंड किया जाए। मतलब the Governor General was now designated as the Viceroy of India. और गवर्नर जनरल जो है उसको जो है एक पोस्ट दी गई जो कि वाइसराय ऑफ इंडिया। ओके, तो Lord Canning happen to be the last Governor General and the first Viceroy of India. और ये जो लॉर्ड कैनिंग है वो जो है लास्ट गवर्नर जनरल थे और जो है first Viceroy of India थे। मतलब उनको एक नई पोस्ट जो है वो दी थी। A new post called Secretary of State was created in the British government. तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जो है एक नई पोस्ट जो है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो है क्रिएट की थी। Okay, to look after the affairs of India. मतलब इंडिया के जो भी कामकाज चलेंगे उसके ऊपर जो है ये जो वाइसराय है वो वॉच रखेगा। सो क्वींस प्रोक्लेमेशन, क्वींस का क्या ऑर्डर था कि Queen Victoria of England issued a declaration address the people of India. तो इन्होंने जो है क्वीन जो है विक्टोरिया जो इंग्लैंड की है, उन्होंने एक डिक्लेरेशन दे दिया इंडिया के पीपल के सामने कि all Indians are our progeny ये जो हमारी इंडियंस जो है, वो जो है हमारी संतान है। So henceforth they will not be discriminate on the basis of race religious caste और बर्थ प्लेस तो ये जो हमारी जो फैमिली है, ये हमारी जो संतानें हैं इसके इनके ऊपर जो है कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा on the basis of race किसी भी इंडियन पर जो है रेस रिलीजन कास्ट या उसके जन्म से जो है कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। ये जो है ऑर्डर क्वीन विक्टोरिया ने जो है दिया। Okay so government service will be given on merits और गवर्नमेंट सर्विस भी जो है इंडियन पीपल्स को मिलेगी, लेकिन उनके मेरिट्स पे मतलब जो क्वालिफाइड होगा उन्हीं को जो है वो दी जाएगी। So there will be no interference in the religious affairs और इसके बाद में जो है ब्रिटिश का जो है कोई भी इंटरफेरेंस जो है रिलीजियस मैटर पे जो है उनका नहीं होगा। हाँ it was made clear that the British crown will honour all treaties and agreement made by the company with the rulers of a princely state and no princely state will be annex henceforth तो इस, ये जो है क्वीन विक्टोरिया ने जो है क्लियर कर दिया हाँ, कि ये जो भी ट्रीटीज हुई है, ये ये जो भी एग्रीमेंट्स है इसको सभी को जो है फॉलो करना है मतलब company with the rulers of a princely state मतलब जो प्रिंसली स्टेट्स है उनको भी जो है ये सभी जो कंपनी के रूल्स है वो फॉलो करने पड़ेंगे and no princely state will be annex henceforth और इसके बाद में जो है किसी भी प्रिंसली स्टेट को जो है वो हड़प जो है नहीं किया जाएगा या फिर कोई तकलीफ नहीं दी जाएगी। तो ये जो है क्वींस का जो है ऑर्डर था। Okay change in the composition of a army और the proportion of a British soldiers was increased in the army तो इसके बाद में जो है ब्रिटिश सोल्जर जो है हमारे जो आर्मी में जो है वो बढ़ गए द प्रोपोर्शन जो है ब्रिटिश सोल्जर्स का वो जो है हमारे आर्मी में जो है बहुत ज़्यादा होने लगा। English officers were placed at a strategic location और इंग्लिश जो भी ऑफिसर्स थे उनको जो है एक ऐसे मतलब इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट प्लेस पे जो है हाँ, उनको अपॉइंट किया गया। Artilleries was kept exclusively in the hands of the British और आर्टिलरीज यानी uh, जो भी uh, हमारे uh, मतलब कि लड़ाई के जो साहित्य वगैरह जो थे आर्म फोर्स बोलते हैं तो वो सब जो है हाँ, वो किसके हाथ में था? ब्रिटिशर्स के हाथ में दिया गया। Okay so there was division of a military on the basis of a caste और इसमें भी जो है मिलिट्री में डिवीजन हो गया हाँ on the basis of a caste के बेसिस पे जो है हाँ, उनको रखना शुरू हो गया। So proper care was taken to avoid Indians to unite and rebel against against the British तो एक प्रॉपर केयर जो है रखने लगे थे ब्रिटिश लोग वो ये कि इंडियंस को जो है Uh, मतलब proper care was taken to avoid Indians to unite मतलब इनको जो है यूनाइट uh, होने से जो है रोका जा रहा था हाँ इंडियन पीपल को। मतलब इसके बाद में फिर से अगर वो ब्रिटिश के खिलाफ जो है स्ट्रगल कर करना दे, इसीलिए जो है इंडियंस के इंडियंस को जो है वो यूनाइट नहीं होने दिया जा रहा था। So change in a policy the British accepted the policy of a non interference in social and religious aspects of Indian और ब्रिटिशर्स ने जो है इस पॉलिसी को एक्सेप्ट कर दिया कि वो जो है इंडियंस के सोशल और रिलीजियस जो भी एस्पेक्ट है उसमें जो है इंटरफेयर नहीं करेंगे। लेकिन they also started taking care that the Indian society will not be united on social ground और ये भी ख्याल रख रहे थे कि ये जो सभी इंडियन सोसाइटी जो है वो सोशल ग्राउंड पे मतलब सामाजिक तौर पे जो है वो एक ना होने पाए। ये भी ध्यान जो है ब्रिटिशर्स रख रहे थे। So they saw to it that there will be a constant conflicts on a ground of a caste religious race territory etcetera और वो जो है क्या कर रहे थे कि कॉन्स्टेंटली जो है कौन से ग्राउंड पे कास्ट मतलब कास्ट के ग्राउंड पे रिलीजियस के ग्राउंड पे रेस के ग्राउंड पे टेरिटरी के ग्राउंड पे जो है इंडियन पीपल्स में जो है एक कंफ्लिक्ट मतलब उनमें जो है लड़ाइयाँ जो है वो कर रहे थे okay so they adopted the policy of polluting the minds of the Indian और इस तरह से भी इंडियन इंडियन लोगों के माइंड्स को जो है वो पोल्यूटेड कर रहे थे कि जिससे इंडियन इंडियन लोगों के साथ में ही जो है कास्ट के मैटर पे जो है उनकी लड़ाइयाँ चल रही थी रिलीजियस के मैटर पे जो आज भी चलती है रेस के और टेरिटरीज के जो मामले में जो है वो इंडियन पीपल इंडियन पीपल से ही जो है वो लड़ रहे थे। इस तरह से जो है ये ब्रिटिशर्स उनके माइंड को जो है पोल्यूटेड कर रहे थे। सो अब Indian by following the divide and rule policy मतलब रूल तो कर रहे थे ऐसे कि ऐसे दिखा रहे थे कि हम जो है वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन जो है अंदर ही अंदर इंडियन लोगों को ही जो है इंडियन लोगों से दूर कर रहे थे वो। तो मत इसे बोलते हैं डिवाइड एंड रूल पॉलिसी तो ये जो है वो पॉलिसी अपना रहे थे। So due to the freedom struggle of 1857 the Indians felt of a giving a, a united fight against the British rule. Hmm.
तो ये जो 1857 का जो हमारा स्ट्रगल है, हम्म, इसको जो है, सो जो ये Indian felt of a giving a united fight against the British rule, British rule के खिलाफ जो उन्होंने यूनाइटेडली जो है एक फाइट की थी। ओके, हम्म, तो the freedom struggle of 1857 became an inspiration of a Indian freedom movement. और ये जो है, हम्म, एक इंस्पिरेशन रहा आगे जब जो हमारा इंडियन फ्रीडम मूवमेंट चला, हाँ, उनके लिए जो है ये एक जो है इंस्पिरेशन रहा। ओके, तो यहाँ पर ये जो लेसन ख़त्म हो रहा है। और अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो या एक्सरसाइज में भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जो है लिखकर बता सकते हैं। और इसको जो है लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना पड़ेगा और जो बेल बटन है उसको भी क्लिक करना पड़ेगा, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन जो है जल्द से जल्द मिलते जाएंगे। Okay, so thank you for watching this video. Have a nice.